नमस्कार दोस्तो आज हम लोग comparison करने वाले हैं चिहुआवा वर्सिस फ्रेंच बुल्डॉग के बीच में comparison करके देखेंगे कि ये दोनों डॉग ब्रीड में से कौन सा ज़्यादा बेहतर है तो चलिए स्टार्ट करते हैं origin चिहुआवा का origin मेक्सिको से है और फ्रेंच बुल्डॉग का origin फ्रांस से है popularity rank चिहुआवा की popularity rank 32 है और फ्रेंच बुल्डॉग की popularity rank 4 है size चिहुआवा और फ्रेंच बुल्डॉग दोनों ही small size के होते हैं हाइट चिवावा में मेल्स और फिमेल्स दोनों की ही हाइट 15 cm to 23 cm तक की हो सकती है और फ्रेंच बुल डॉग में मेल्स और फिमेल्स दोनों की ही हाइट 33 cm to 40 cm तक की हो सकती है वेट चिहुआवा में मेल्स और फीमेल्स दोनों के हैं वेट टू केजिस टू फोर केजिस तक की हो सकती है और वहीं पे फ्रेंच बुल्डॉग में मेल्स और फीमेल्स दोनों के हैं वेट एट केजिस टू फोर्टीन केजिस तक की हो सकती है यूजर्स रेटिंग, यूजर्स रेटिंग में चिहुआवा को 3.5 स्टार्स आउट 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 ट्रेनेबलीटी चिवावा को ट्रेन करना मुस्किल होता है और फ्रेंच बुलडॉग को ट्रेन करना चिवावा के मुकाबले भी ज्यादा मुस्किल होता है वाच डॉग एवलीटी चिहुआवा और फ्रेंच बुलडॉग ये दोनों ही बिल्कुल भी अच्छे वाच डॉग नहीं होते हैं क्यूंकि ये साइज में बहुत ही स्मॉल होते हैं प्लस ये बहुत ही फ्रेंडली नेचर के होते हैं प्लेफूलनेस चिहुआवा को खेल कुद में बहुत ही ज्यादा मज़ा आता है और फ्रेंच बुलडॉग को खेल कुद में उतना मज़ा नहीं आता है क्यूंकि ये बहुत ही लेजी नेचर के होते हैं अपार्टमेंट फ्रेंडली चिवावा और फ्रेंच बूलडग दोनों को ही आप किसी भी और कैसे भी साइज के अपार्टमेंट में बिल्कुल असानी के साथ रख सकते हैं इनको वहाँ रखने से आपो कोई भी दिक्कत परसानी या नहीं आएगी प्राइज चिवावा का एक पोपी इंडिया में 5,000 तो 15,000 के बिस में मिल जाएगा और फ्रेंच बूलडग का एक पोपी इंडिया में 70,000 तो 75,000 के बिस में मिल जाएगा लाइफ स्पैन चिवावा की लाइफ स्पैन 14 to 18 years तक की हो सकती है और फ्रेंच बुल्डॉग की लाइफ स्पैन 10 to 12 years तक की हो सकती है बारकिंग चिवावा बहुत ही ज़्यादा बार करते हैं और फ्रेंच बुल्डॉग बहुत ही कम बार करते हैं सोसल लीट, चिवावा और फ्रेंच बूल डॉग दोनों को ही बहुत ही ज़्यादा सोसलाइजेशन करवाने के जरुवत नहीं पड़ती है क्यूंकि ये अग्रेसिव नहीं होते हैं, अगर इनको सोसलाइजेशन ना भी करवाय जाए तो इन्हें रखने में ज़्यादा दिकत नहीं आएगी बाइटिंग पोटेंशियल, चिवावा की बाइटिंग पोटेंशियल लो होती है और फ्रेंच बूल डॉग की बाइटिंग पोटेंशियल लो ही होती है ये दोनों ही डॉग ब्रीट किसी को भी बाइट नहीं करते हैं चिहुआवा की टैमप्रामेंट एलर्ट, करेजियस, इंटेलिजेंट, क्विक, डिवोर्टिड और लिवली होती है और फ्रेंच बुल्डॉग की टैमप्रामेंट प्लेफुल, एलर्ट, अफेक्सनेट, पेसेंट, लिवली, कीन, इजी गोईन, अथलेटिक और ब्राइट होती है ग्रूमिंग चिहुआवा को वीक में वन टाइम तु थ्री टाइम्स ग्रूमिंग करवाने के जुरूत परती है और फ्रेंच बुल्डॉग को वीक में वन टाइम तु टाइम्स ग्रूमिंग करवाने के जुरूत परती है कोट एंड कलर्स चिहुआवा, सौट कोट और लॉंग कोट दोनों में ही पाय जाते हैं और ये ब्लैक, टेन, रेड, क्रीम, फॉन और चौकलेट कलर में पाय जाते हैं और बुल्डॉग ये सिर्फ सौट कोट में ही पाय जाते हैं और ये क्रीम, वाइट, फॉन और ब्रिंडल कलर में पाय जाते हैं तो यारो आज का कॉमपेटिजन हमारा यही पर समाप्त होता है आप लोग को ये दोनों में से कौन सा डॉक ब्रीड ज्यादा अच्छा लगता है कमेंट में जरूर बताना फिर मिलेंगे हम लोग अगली वीडियो में बाई बाई